हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग B pharma six semester 2022 and 23 का पेपर देखने वाले हैं और आज का हमारा जो सब्जेक्ट है वह है Pharmaceuticals Biotechnology. तो आज के इस वीडियो में हम लोग ए के टी यू का पेपर का सॉल्यूशन यहाँ पे देखेंगे 2022 एंड 23 का। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे जो सेक्शन ए में पहला क्वेश्चन पूछा गया उसे देखते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, name the micro organism used in the production of enzyme amylase and penicillin. ठीक है, तो यहाँ पे आपको माइक्रो ऑर्गेनिज्म का नाम बताना है, ठीक है, जो कि पेनिसिलिन और एंजाइम एमाइलेज प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, ठीक है, यानी जो प्रोडक्शन कराने में हेल्प करते हैं, ठीक है, जो यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया, what are restriction end nuclease. ठीक है, तो यहाँ पे आपको रिस्ट्रिक्शन एंड न्यूक्लियस क्या होते हैं उसके बारे में बताना है विथ एग्जाम्पल। ठीक है, तो यहाँ पे आपको एग्जाम्पल के साथ में आपको बताना है, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे व्हाट इज टॉक्सॉइड वैक्सीन। ठीक है, तो यहाँ पे आपको टॉक्सॉइड वैक्सीन जो होते हैं उसके नाम भी बताना है और एग्जाम्पल भी बताना है, जैसे यहाँ पे टेटनस वैक्सीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है erythroblastosis fetalis is an example of which type of hyper sensitivity reaction. ठीक है, तो यहाँ पे आपको जो रिएक्शन है उसके बारे में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है define the term immune stimulation and immune suppression. ठीक है, तो यहाँ पे आपको इम्यून स्टिमुलेशन और इम्यून सप्रेशन क्या होते हैं उसके बारे में बताना है, ठीक है, और एग्जाम्पल के साथ सबका आपको यहाँ पे एग्जाम्पल देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको एग्जाम्पल के साथ यहाँ पे बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है what is the storage temperature of refrigerator vaccine. Refrigerated vaccine को स्टोर करने के लिए जो टेम्परेचर चाहिए वो कितना चाहिए उसे आपको यहाँ पे बताना है। दो डिग्री से लेकर आपको आठ डिग्री तक चाहिए सेल्सियस में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है व्हाट इज एलाइजा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको एलाइजा क्या होता है उसके बारे में बताना है। ठीक है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, ये सात नंबर में भी पूछ लिया जाता है। Give an example and its application. ठीक है, तो ये आपको एग्जाम्पल के साथ एप्लीकेशन भी बताना है, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे give two differences in the genetic organisation of eukaryotic and prokaryotic. ठीक है, तो यहाँ आपको दो डिफरेंस बताना है जेनेटिक्स में। ठीक है, जैसे प्रोकैरियोटिक डीएनए, ठीक है, डीएनए, ठीक है, और जैसे यूकैरियोटिक डीएनए। ठीक है, तो इसके बारे में आपको डिफरेंस बताना है। ये आपको 21 और 22 में क्वेश्चन पूछा गया था, जो कि सात नंबर में पूछा गया था। ठीक है, तो उसी का यहाँ पे दो नंबर में क्वेश्चन पूछ लिया गया है, यानी क्वेश्चन रिपीट होते हैं तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डेफिनेटली करके जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे name two important parameter that need to be control while opening any fermenter. ठीक है, तो यहाँ पे आपको कोई भी फॉर्मेंटर ओपन करने के लिए आपको दो पैरामीटर्स बताना है। ठीक है, control while opening any fermenter. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे व्हाट इज प्लाज्मा सब्स्टिट्यूट. ठीक है, तो यहाँ पे आपको प्लाज्मा सब्स्टिट्यूट के बारे में बताना है एग्जांपल के साथ। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं सेक्शन बी की तरफ। सेक्शन बी में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है वह है discuss the working of biosensor highlighting, ठीक है, its various components with the neat level diagram. ठीक है, तो यहाँ पे आपको various working bio sensor highlighter के बारे में बताना है। ठीक है, उसका कंपोनेंट भी बताना है, उसके बाद से उसको लेवल डायग्राम भी बनाना है। तो यहाँ पे आपको लेवल डायग्राम के साथ आपको बनाया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। ठीक है, काफ़ी आपको अच्छे तरह से यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे illustrate in detail about the process of PCR and write some its importance and application, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रोसेस बताना है पीसीआर का, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद से आपको इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन भी बताना है, तो आपको पीसीआर का यहाँ पे एप्लीकेशन भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया हुआ है describe the process and storage of whole human blood and dry human plasma, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोसेस एंड स्टोरेज बताना है कि ह्यूमन ब्लड जो होता है उसे स्टोर करने के लिए, यानी प्लाज्मा को स्टोर करने के लिए, ठीक है, ब्लड या प्लाज्मा को स्टोर करने के लिए क्या प्रोसीजर होते हैं, क्या स्टोरेज होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रोसीजर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। एडिशनल प्रोसीजर भी यहाँ पे आपको दिया गया है, ठीक है, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे स्टोरेज भी देखने को मिल जाएगा कि कितने डिग्री टेम्परेचर पे स्टोर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे describe the various method of involve in enzyme immobilization with example, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वेरियस मेथड बताना है जो एंजाइम इमोबिलाइजेशन होते हैं, ठीक है, उसमें विथ एग्जांपल के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एग्जांपल के साथ वेरियस मेथड मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारे मेथड को एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। जैसे कि देख सकते हैं जो भी मेथड है उसे आपको एक्सप्लेन किया गया है, एप्लीकेशन भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा गया है जो कि सेक्शन सी का है, describe the process of manufacturing human insulin using R D N A technology and genetic engineering, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि पिछले साल भी ये क्वेश्चन रिपीट किया गया था। इंसुलिन का प्रोडक्शन हमें करना है, ठीक है, आर डी एन ए टेक्नोलॉजी के थ्रू, बायो टेक्नोलॉजी के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इंसुलिन का प्रोडक्शन किया गया है, जो भी प्रोसेस है उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। और डायग्रामेटिक वे से आप डेफिनेटली बताएं, ठीक है, जिससे टीचर को समझने में बहुत आसानी हो और आपको फुल मार्क्स मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे classify immunity and differentiate between cellular and human immunity, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इम्यूनिटी के बारे में बताना है, डिफ्रेंशिएट भी करना है सेलुलर और ह्यूमन इम्यूनिटी के बारे में, ठीक है, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है, जिसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया हुआ है differentiate between transformation, transduction and conjugation with example, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन एंड कंजुगेशन, ठीक है, आपको तीनों को एक्सप्लेन करना है एग्जाम्पल के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पे सबको एक्सप्लेन किया गया है एग्जाम्पल के साथ में, जिसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डायग्रामेटिक वे भी से भी एक्सप्लेन किया गया है। क्वेश्चन यहाँ पे है discuss the procedure of western and southern blotting, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वेस्टर्न और साउथर्न ब्लोटिंग का प्रोसीड्योर बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रोसीड्योर देखने को मिल जाएगा, वेस्टर्न ब्लोटिंग का यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। वेस्टर्न ब्लोटिंग के बाद आपको यहाँ पे साउथर्न ब्लोटिंग का देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको साउथर्न ब्लोटिंग का प्रोसीड्योर दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे illustrate the process of microbial bio transformation and its application in detail, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रोसेस बताना है माइक्रोबियल बायो ट्रांसफॉर्मेशन का और उसका एप्लीकेशन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको बायो ट्रांसफॉर्मेशन का यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। एप्लीकेशन भी आपको बायो ट्रांसफॉर्मेशन का बताना है, माइक्रोबियल बायो ट्रांसफॉर्मेशन का, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, explain the process of production and purification of vitamin B twelve by process of fermentation. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको विटामिन बी ट्वेल्व बनाना है, ठीक है, कैसे बनाना है वो भी आपको यहाँ पे प्रोसेस बताया गया है फॉर्मेंटेशन का, ठीक है, ठीक है, प्रोसेस ऑफ प्रोसेस और प्यूरिफिकेशन, ठीक है, यहाँ पे दोनों मेथड आपको बताया गया है, ठीक है, जो कि आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे स्लाइड मैं धीरे लेके चल रहा हूँ, ठीक है, जिससे आपको हर चीज़ क्लियर हो जाए, ठीक है। तो इस तरह से हमारा जो सेक्शन सी है वो भी कंप्लीट हो गया है, ठीक है। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। हमने सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए हैं, ठीक है। बाकी एक्सप्लेनेशन की बात है तो आप पढ़ेंगे तो सब कुछ ईजिली समझ में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो भी सॉल्यूशन है वो काफ़ी ईजी वे में लिखा गया है, जिसे आप देख सकते हैं, ठीक है। Pdf आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आपको परेशान होने की बात नहीं है। पहले जैसे आपको पासवर्ड की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे कि उन लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी, इसलिए मैं पासवर्ड हटा ही दिया हूँ, ठीक है। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद।